Good morning everyone. Continuing with our next topic, negative effects of globalization or disadvantages of globalization. First point is loss to domestic industries. Globalization की वजह से जो फॉरेन कंपटीशन है वो इंक्रीज हो जाता है इकोनॉमी में और जो इंडस्ट्रियल यूनिट्स हैं डेवलपिंग इकोनॉमीज की उन्हें कम्पीट करना पड़ता है उन फॉरेन इंडस्ट्रियल यूनिट्स से। क्योंकि जो एमएनसीज हैं उनकी बेटर क्वालिटी होता है उनके प्रोडक्ट का, लो कॉस्ट उनको पड़ती है, तो जो लोकल यूनिट्स हैं आपकी, जो डोमेस्टिक इंडस्ट्रीज हैं आपकी, उसको कंपटीशन फेस करने में प्रॉब्लम होती है क्योंकि उतना जो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन है वो कम उनका नहीं हो पाता, बेटर क्वालिटी उतनी नहीं हो पाती क्योंकि टेक्नोलॉजी उनके पास उतनी मॉडर्न नहीं होती है और इसका जो वर्स्ट इफेक्ट है वो जाता है जो स्मॉल एंड कॉटेज इंडस्ट्रीज हैं उनके ऊपर। Then next is unemployment. Foreign companies जो डेवलप नेशंस की हैं वो कैपिटल इंटेंसिव टेक्नोलॉजी यूज़ करती हैं। कई इंडियन जो कंपनीज हैं उन्होंने भी इंपोर्ट की है कैपिटल इंटेंसिव टेक्नोलॉजी, लेकिन with the increasing use of computer, automatic machine, employment जो एवेन्यूज़ हैं वो कम होते जाते हैं क्योंकि आप लेबर इंटेंसिव के बजाय कैपिटल इंटेंसिव टेक्निक यूज़ कर रहे हैं। Then next is your exploitation of labour. जो ग्लोबलाइजेशन है उसकी वजह से एक्सप्लॉयटेशन होता है अनस्किल्ड वर्कर्स का, उन्हें लोअर वेजेस पर काम करना पड़ता है, लेस जॉब सिक्योरिटी होती है, लॉन्ग वर्किंग आवर्स होते हैं और लेबर को इवन जो आपकी बैड कंडीशंस है उसमें भी काम करना पड़ता है। Then next is your demonstration effect. With the easy availability of foreign goods, जो डेमोन्स्ट्रेशन इफेक्ट है लोगों के बीच में वो इंक्रीज हो जाता है डेवलपिंग नेशंस के जो सिटीजन्स है। अब जो कंज्यूमर है वो यूज़ करते हैं लग्जरी प्रोडक्ट्स इमिटेट करके, जब दूसरा जो पर्सन है वो उसको यूज़ कर रहा है, तो इससे जो वेस्टफुल कंजम्पशन की टेंडेंसी है वो प्रमोट होती है और ये वेस्टफुल का, का जो एक्सपेंडिचर है उसके इंक्रीज होने से जो सेविंग है वो कम हो जाती है और कैपिटल फॉर्मेशन भी कम होता है। Then next is in increase in inequalities. Globalization increase करता है इनइक्वालिटीज को। जो ग्लोबलाइजेशन का बेनिफिट है वो एमएनसीज और बिग इंडस्ट्रियल यूनिट्स को मिलता है, लेकिन जो स्मॉल और कॉटेज इंडस्ट्री है वो सबसे ज़्यादा इससे इफेक्ट होती है और जिसकी वजह से जो इनकम इनइक्वालिटीज है डेवलपिंग नेशंस में वो इंक्रीज होती है। Then dominance of foreign companies. Globalization की वजह से जो फॉरेन कंपनीज हैं उनका डोमिनेंस इंक्रीज हुआ है। ग्लोबलाइजेशन हेल्प करता है फॉरेन कंपनीज को अपना मार्केट शेयर इंक्रीज करने में। फॉर एग्जांपल अगर हम इंडियन की इंडियन कोल्ड ड्रिंक मार्केट देखें तो जो लार्ज शेयर है उसे कंट्रोल करता है पेप्सी और कोका कोला जो फॉरेन कंपनीज है। Then next is bad effect on culture and value system. बहुत सारी जो ग्लोबल कंपनीज हैं जब वो अपना प्रोडक्ट सेल करती हैं तो जिस कंट्री में वो सेल कर रही हैं वहाँ के कल्चर और वैल्यू सिस्टम को वो डिस्ट्रॉय कर देती हैं। वल्गर जो एडवर्टाइजमेंट्स हैं वो शो करती हैं एमएनसीज और जो यंग जनरेशन है उसकी थिंकिंग को वो पॉल्यूट करती हैं। एमएनसीज जो इंडल्ज होती हैं अनएथिकल और करप्ट प्रैक्टिसेस में, वो अपने सेल्फ इंटरेस्ट के लिए वो काम कर रही हैं, जिस, जिसके लिए वो कंपनीज जो हैं वो हायर ऑफिशियल्स को ब्राइब भी करती हैं। तो जो ये ऑफिशियल्स है वो अपने इंटरेस्ट में ब्राइब्स लेते हैं, तो जो कल्चर है, जो वैल्यू सिस्टम है वो प्रोटेक्ट नहीं हो पाता है। The next is your less entry in strategic area. जो ग्लोबल कंपनीज हैं मोस्टली कंज्यूमर गुड्स में एंटर करती हैं, जैसे readymade garments, cosmetics, processed foods, food drinks, toothpaste etcetera, जहाँ पर उन्हें प्रॉफिट ज़्यादा दिखता है, जबकि ये एरियाज इतना वाइटल रोल प्ले नहीं करते हैं in the economic development of any nation. जो ग्लोबल इकोनॉमीज हैं, जो कंपनीज हैं, वो कभी भी इन्वेस्ट नहीं करती हैं स्ट्रेटेजिक एरियाज में, जैसे power sector, steel industry, fertilisers, क्योंकि यहाँ पर जो प्रोजेक्ट्स होते हैं वो रिस्की होते हैं। इनसफिशिएंट एंट्री ग्लोबल कंपनीज की इन एरिया ऑफ टेक्नोलॉजी और कैपिटल गुड्स में भी जो है वो बैड इफेक्ट क्रिएट करती है इकोनॉमी के लिए। Then next is your problem of brain drain. जो ग्लोबल कंपनीज है वो रिक्रूट करती हैं क्वालिफाइड और स्किल्ड इंजीनियर्स को, टेक्नीशियंस को, एक्सपर्ट्स को होस्ट नेशंस में, और कुछ टाइम बाद उन एक्सपर्ट्स को वो अब्रॉड भेज देती हैं अपनी फॉरेन सब्सिडीज और हेड ऑफिसेज में। और इस तरीके से जो ग्लोबल कंपनीज हैं, जो टैलेंटेड पर्सन है होस्ट नेशन के, उन्हें दूसरे नेशंस में वो भेज देती हैं और इससे ब्रेन ड्रेन की प्रॉब्लम अराइज होती है। Next is your production of prohibited goods. ज़्यादा प्रॉफिट अर्न करने के लिए जो ग्लोबल कंपनीज हैं वो उन गुड्स की भी प्रोडक्शन करती हैं जो हार्मफुल होती है कंज्यूमर के लिए। कई जो ग्लोबल कंपनीज हैं वो तो वो भी प्रोडक्ट प्रोड्यूस करती हैं जो उनके खुद की कंट्री में बैन होता है लेकिन दूसरी कंट्री में बैन नहीं होता, just to earn more profit at the cost of health of consumers. Then next is your political interference. जो ग्लोबल कंपनीज हैं वो डिटरमेंटल प्रूव हुई हैं to the economic and political freedom of host countries. ये जो कंपनीज है वो इंटरफेयर करती है in the politics of host nation, और जो ग्लोबल कंपनीज हैं हर एक एफर्ट करती हैं उस पॉलिटिकल पावर को पावर में लाने की होस्ट कंट्री में, जो फेवरेबली उनकी तरफ इंक्लाइंड हो, फेवरेली, फेवरेबल उनके लिए पॉलिसीज बनाने के लिए तैयार हो। The next is imbalance regional development. Global companies अपने आप को हमेशा डेवलप्ड सिटीज और टाउन्स में सेटअप uh, करती हैं जहां पर जो इंफ्रास्ट्रक्चर फैसिलिटीज है वो इजीली अवेलेबल होती है। बैकवर्ड एरियाज में वो अपने आप को सेटअप नहीं करती हैं।
जिसकी वजह से जो रीजनल डिस्पैरिटीज़ हैं वो और ज़्यादा इंक्रीज हो जाती हैं। The next is tax evasion. जो होस्ट कंट्री है वो इम्पोज करती है corporate tax on the income of companies, लेकिन इसको भी जो एमएनसीज हैं वो अवॉइड करती हैं, अपने वो जो प्रॉफिट्स हैं उसे रिड्यूस दिखाती है बाय अडॉप्टिंग वेरियस टेक्निक्स, जैसे ट्रांसफर प्राइसिंग मेथड्स। इस मेथड के अंदर जो ग्लोबल कंपनीज होती हैं वो क्या करती हैं, जो भी उनकी सब्सिडीज दूसरी कंट्रीज में लोकेटेड है उनसे इंटरमीडिएट गुड्स वो बाय करती हैं हाई प्राइजेस पे और अपना जो लोकल प्रॉफिट है वो कम दिखा देती है कॉस्ट हाई दिखा के। सिमिलरली जो ग्लोबल कंपनीज हैं वो अपना एक जो प्रोडक्ट है वो एक्सपोर्ट करेंगी अपनी सब्सिडीज को बाहर जो है एट लोअर प्राइजेस और अंडर वैल्यू कर देती हैं एक्सपोर्ट्स को और उसकी वजह से लेस प्रॉफिट दिखाती हैं। इस तरीके से जो ग्लोबल कंपनीज है इन ओवर इनवॉइस करके इम्पोर्ट्स को और अंडर इनवॉइस करके एक्सपोर्ट्स को लेस प्रॉफिट शो करती है और इस तरीके से वो मैनिपुलेट करती हैं बिल्स और ग्लोबल कंपनीज इवेट करती हैं टैक्स। नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक है that is obstacles in the path of globalization. First is bureaucratic hurdles. Business units को बहुत सारे जो ब्यूरोक्रेटिक हर्डल्स हैं in the form of documentation, lengthy और कम्बरसम प्रोसीजर्स जो हैं उनका सामना करना पड़ता है और इस वजह से जो फॉरेन इन्वेस्टर्स हैं वो हेजिटेट करते हैं to invest in Indian economy due to excessive administrative hindrances. The next is unstable government policy. कई नेशंस में फ्रीक्वेंट चेंजेस होता है रूलिंग पार्टी में और रूलिंग पार्टी में जब चेंज होता है तो जो इकोनॉमिक पॉलिसीज़ हैं गवर्नमेंट की वो भी स्टेबल नहीं रहेंगी, वो भी चेंज होंगी। तो क्योंकि फ्रीक्वेंट चेंजेस होता है इकोनॉमिक पॉलिसीज़ में तो वो डिस्करेज करता है लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स को कि वो इन्वेस्ट करें इंडियन इकोनॉमी में। और लैक ऑफ ट्रांसपेरेंसी होने की वजह से in the work of government ये डाउट भी रेज करता है in the minds of foreign investors. Next is backward technology. Developing nations में जो लेवल ऑफ टेक्नोलॉजी है वो बहुत पुअर है और लो है इन कंपैरिजन टू जो एडवांस नेशंस है। ड्यू टू बैकवर्ड टेक्नोलॉजी जो उनका प्रोडक्ट है वो भी पुअर क्वालिटी का होता है और जो कंपनीज हैं वो डिफिकल्ट फाइंड करती हैं अपने आप को to expand their business in foreign nations due to poor quality of products. The next is poor infrastructure. Developing nations में जो इंफ्रास्ट्रक्चर फैसिलिटीज़ हैं वो उतनी डेवलप नहीं होती जितनी डेवलप डेवलप्ड नेशंस में होती हैं। तो जो एमएनसीज हैं वो हेजिटेट करती हैं इन्वेस्ट करने के लिए इन नेशंस में ड्यू टू पुअर इंफ्रास्ट्रक्चर और लैक ऑफ स्ट्रॉन्ग इंफ्रास्ट्रक्चर होने की वजह से जो हिंड्रेंसेस है वो क्रिएट होती है in expansion of their companies in other nations. The next is your small size business units. Developing nations में जो most of the business units होती हैं वो फैमिली ओन्ड होती हैं, तो जो बिजनेस एक्टिविटीज़ होती हैं वो उनकी लोकल या रीजनल लेवल तक ही लिमिटेड होती हैं। वो एक्सपैंड करने की अपनी बिजनेस एक्टिविटीज़ को दूसरे नेशंस में नहीं सोचते हैं। The next is lack of global vision. Developing nations में बहुत फ्यू एंटरप्रेन्योर्स हैं जिनके पास ग्लोबल विजन होता है। मोस्ट ऑफ द एंटरप्रेन्योर हैं वो ग्लोबल ओरिएंटेशन नहीं रखते रखते हैं, वो रिस्क को अवॉइड करते हैं। फॉरेन बिजनेस में रिस्क ज़्यादा होता है तो उसको अवॉइड करना चाहते हैं और जस्ट अपने लोकल और जो एट the most जो नेशनल लेवल है वहीं तक लिमिटेड रहते हैं। Then next is increasing global competition. जो गुड्स हैं डेवलपिंग नेशन की उन्हें टफ कंपटीशन फेस करना पड़ता है ग्लोबल मार्केट में from the products of other nations. Increasing global competition जो है वो उनके लिए डिफिकल्ट बना देता है कि वो अपना जो प्रोडक्ट है वो एक्सपोर्ट कर पाए ग्लोबल मार्केट्स में। The next is tariff and non tariff barriers imposed by developed nations. जो डेवलप्ड कंट्रीज हैं वो इम्पोज करती हैं various tariffs and non tariff barriers importers के ऊपर जो डेवलपिंग कंट्री से अगर कुछ भी इंपोर्ट कर रहे हैं, जैसे custom duties, quantitative restrictions, packing regulation, safety norms, जो रूल्स रेगुलेशन है वो उनके ऊपर लगा देते हैं और वो जो है एडवर्सली इफेक्ट करता है एक्सपोर्टर्स को डेवलपिंग नेशंस के, क्योंकि वो अपना जो प्रोडक्ट है वो सेल नहीं कर पाते हैं डेवलप्ड कंट्रीज में। नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक है that is need for fair globalization. Advantages हमने पढ़े, डिसएडवांटेजेस पढ़े हमने ग्लोबलाइजेशन के। तो क्वेश्चन जो अराइज होता है वो ये कि ग्लोबलाइजेशन का क्या फेयर फॉर्म होना चाहिए। हर एक को बेनिफिट इक्वली नहीं मिलता है ग्लोबलाइजेशन से। लार्जली जो लोग हैं जिनके पास स्किल है, टेक्निकल एजुकेशन है, सिर्फ उन्हीं को बेनिफिट मिलता है जो प्रेजेंट फॉर्म है ग्लोबलाइजेशन की उससे। लेकिन जो लोग रूरल एरियाज में रह रहे हैं, जो इलिटरेट पर्सन है, कैजुअल या अनस्किल्ड वर्कर्स हैं, वो बेनिफिट नहीं ले पाते हैं from the present form of globalization. तो कीपिंग इन व्यू जो इंक्रीज इंटरेक्शन हो रहा है among the different markets of nations और जो प्रेजेंस है एमएनसीज की ऑलमोस्ट एवरी नेशन में, जो ग्लोबलाइजेशन है वो रियलिटी लगती है, लेकिन हम ग्लोबलाइजेशन के बगैर काम नहीं कर सकते। तो क्वेश्चन जो अराइज होता है that is कि कैसे हम प्रेजेंट फॉर्म ऑफ ग्लोबलाइजेशन को एक फेयर ग्लोबलाइजेशन बना सकते हैं। एक फेयर ग्लोबलाइजेशन वो होती है जो अपॉर्चुनिटी क्रिएट करे सबके लिए, जो सारे सेक्शंस हैं सोसाइटी के लिए, उन सबको वो बेनिफिट करे। तो जो फेयर ग्लोबलाइजेशन है उसे इंटीग्रेट करना चाहिए जो ऑब्जेक्टिव्स हैं ग्रोथ के, एम्प्लॉयमेंट और इक्विटी के, उन सबको। जो ग्लोबलाइजेशन है उसे बेनिफिट करना चाहिए सभी कंट्रीज को और जो वेलफेयर है सभी लोगों का थ्रू आउट the world उसे इंक्रीज करना चाहिए। इसके लिए जो गवर्नमेंट है वो कौन से मेजर्स ले सकती है to ensure for fair globalization. First is strict implementation of labour laws. जो गवर्नमेंट है वो बनाए एडिक्वेट प्रोविजंस लेबर लॉज में, ताकि जो वर्कर्स हैं उन्हें एम्प्लॉयर्स जो हैं वो एक्सप्लॉइट ना कर पाए। जो वर्कर्स हैं उन्हें फेयर वेजेस मिले, गुड वर्किंग कंडीशंस मिले, सिक्योर जॉब मिले और इन लेबर लॉज को स्ट्रिक्टली इम्प्लीमेंट करना चाहिए। The next is protection to small scale industries. जो गवर्नमेंट है उसे प्रोटेक्ट करना चाहिए स्मॉल स्केल और कॉटेज इंडस्ट्रीज को बाय इम्पोजिंग टैरिफ पॉलिसी। जो टैरिफ पॉलिसी है वो वो पॉलिसी है गवर्नमेंट की जो जिसके अकॉर्डिंग वो इम्पोज करती है import duties and export duties small scale industry और कॉटेज इंडस्ट्रीज को बचाने के लिए। और स्मॉल स्केल और कॉटेज इंडस्ट्रीज जब नहीं है उस पोजीशन में कि वो फेस कर सके फ्री कंपटीशन एमएनसी से तो जो गवर्नमेंट है उन, उन्हें उनको प्रोटेक्ट करना चाहिए। The next is negotiations at WTO platform for more benefit. हमारी गवर्नमेंट को एफर्ट करना चाहिए कि जो भी अदर डेवलपिंग नेशंस है जो सेम पोजीशन पे है, जैसे हमारी कंट्री है, जो सेम सिमिलर प्रॉब्लम्स फेस कर रहे हैं इकोनॉमी से रिलेटेड उनके साथ अलाइन करे और वो जो ग्रुप है डेवलपिंग नेशन का, वो अपनी डिमांड रेज करे स्ट्रॉन्गर वे में एट डब्ल्यूटीओ नेगोशिएशन और इस तरीके से जो टैरिफ और नॉन टैरिफ कंसेशंस है वो लिए जा सकते हैं डेवलप्ड कंट्रीज से और उससे जो बेनिफिट है ग्लोबलाइजेशन का मिलेगा। जो टैरिफ कंसेशन है उसका मतलब है reduction in import duties and export duties. Non tariff concessions का मतलब है रिमूव किया जाए, रिलैक्स किया जाए क्वांटिटेटिव रिस्ट्रिक्शंस जो इंपोर्ट्स एंड एक्सपोर्ट्स पर लगाई हुई है, जैसे import quotas and export quotas. The next is public campaigns and demonstrations. जो पब्लिक है वो भी इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकती है in achieving fair globalization for developing economies like India. जो लोग रह रहे हैं डेवलपिंग कंट्रीज में वो कलेक्टिवली अपनी वॉइस रेस कर सकते हैं अगेंस्ट जो भी अनजस्ट पॉलिसीज हैं डेवलप्ड नेशंस की और फॉरेन एमएनसीज की। और ये कैंपेन्स जो हैं उनका इफेक्ट होता है ग्लोबल डिसीजन मेकिंग बॉडीज के, जो डब्ल्यूटीओ वर्ल्ड बैंक के जो सुपीरियर्स हैं उनके ऊपर, और उसके अकॉर्डिंग फिर वो जो एग्रीमेंट्स होते हैं उसमें चेंजेस के लिए डिमांड कर सकते हैं। नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक है that is जी लोकलाइजेशन, इसे हम कंटिन्यू करेंगे हमारे नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you so much.